हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? Hope you all are doing very good and fine. So welcome back to our channel. This side Priyanka Khanna, your biology educator. Student, आज हम आपके लिए कुछ ऐसे फाइव वर्ड्स लेके आए हैं जिन पांच वर्ड्स का मतलब है कि कुछ साइंटिफिक वर्ड्स, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि जब आप आँखों को पढ़ते हो तो आइज़ को इंग्लिश में ऑब्वियसली आइज़ कहा जाएगा, हिंदी में उसे आँख कहा जाएगा, लेकिन बायोलॉजिकली उसे क्या कहा जाता है, ठीक है। देखिए Biology में हर एक चीज़ों का जो Terminology होती है वो बहुत ही यूनिक होती है, ये आपको भी पता है। तो स्टूडेंट, अगर हम बात करते हैं जैसे कि हार्ट की, तो हार्ट इंग्लिश का वर्ड है, आपको पता है, दिल जिसको बोलते हैं। अगर हम उसको बायोलॉजिकली बोले तो क्या बोलेंगे? कार्डियक। तो आपने देखा भी होगा कार्डियक साइकिल या कार्डियक वर्ड रिप्रेजेंट करते हैं किसको? हार्ट को, ठीक है। सो, इसकी अगर स्टडी करते हैं, अगर हार्ट की स्टडी की जाती है तो उसे क्या कहा जाता है? कार्डियोलॉजी कहा जाता है। और इसीलिए जो हार्ट के डॉक्टर्स होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? कार्डियोलॉजिस्ट कहा जाता है। तो सारे वर्ड्स में क्या प्रीफिक्स, क्या कॉमन आ रहा है? कार्डियो, कार्डियो, ठीक है। तो इसका मतलब है कि हार्ट की जो वर्ड है, जो हार्ट का वर्ड है, उसको बायोलॉजिकली आप क्या बोल सकते हो? कार्डियक बोल सकते हो। इसके स्टडी करोगे तो क्या बोल सकते हो उसको? कार्डियोलॉजी कह सकते हो। और उसके जो डॉक्टर्स होते हैं उन्हें क्या बोला जाता है? कार्डियोलॉजिस्ट कहा जाता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम सेकेंड बात करें तो लंग्स की, लंग्स का जो बायोलॉजिकल नेम है उसे कहा जाता है पल्मोनरी, ठीक है। तो जब भी आप अपने बुक्स में पढ़ते हो लंग्स के बारे में तो पल्मोनरी वर्ड बहुत कॉमन आप देखते होगे। तो जहाँ भी वर्ड पल्मोनरी आता है वो लंग्स को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। इसके जो पढ़ाई होती है उसे कहा जाता है पल्मोनोलॉजी। अगर लंग्स की पढ़ाई करो तो पल्मोनोलॉजी। और जो लंग्स के डॉक्टर भी होते हैं ना, इसीलिए उनका नाम क्या होता है, लाइक उसको हम कैसे उनको रिप्रेजेंट करते हैं, पल्मोनोलॉजिस्ट बोला जाता है, ठीक है। तो ये दो वर्ड्स क्लियर हो गए, हार्ट के हो गए और लंग्स के हो गए। अब हम बात करते हैं अगर लिवर की, तो लिवर का जो बायोलॉजिकल टर्म होता है वो होता है हिपैटिक, ठीक है। अगर इनके हम पढ़ाई की बात करें कि लिवर की स्टडी को क्या कहते हैं तो हिपैटोलॉजी, और जो इनके डॉक्टर्स होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, हिपैटोलॉजिस्ट कहा जाता है, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम आई की बात करें तो ऑप्टिक यूज़ किया जाता है, और अगर हम इसमें इनकी पढ़ाई की बात करें आइज़ की तो उसे कहा जाता है ऑप्थेल्मोलॉजी, ठीक है। और इनके जो डॉक्टर होते हैं उनको कहा जाता है ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट कहा जाता है, ठीक है। फिर आता है हमारा एक किडनी, किडनी, ठीक है। तो किडनी की जो टर्म होता है बायोलॉजिकली उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है रीनल, यस। और जो उसकी पढ़ाई होती है उसे क्या कहा जाता है, नेफ्रोलॉजी। और इसके जो डॉक्टर्स होते हैं किडनी उन्हें क्या बोला जाता है, नेफ्रोलॉजिस्ट कहा जाता है, है ना इंटरेस्टिंग। तो स्टूडेंट आप देख सकते हो कि बायो में हर एक का अपना एक स्पेसिफिक टर्म होता है, ठीक है। यहाँ पे टर्म का ही सारा खेल है। तो अगर आपको कभी भी अब आज से कभी भी वर्ड पल्मोनरी कहीं अगर सुनने में आता है तो आप उसको लिंक कर लेना कि वो पल्मोनरी किसके लिए था, पल्मोनरी फॉर द लंग्स के लिए था। कार्डियक किसके लिए था, हार्ट के लिए था, ठीक है। आइज के लिए ऑप्टिक था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। और किडनी के लिए क्या था, रीनल था, ठीक। तो स्टूडेंट इसी तरीके से हम और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में आपको मिलेंगे। Till then bye bye, take care.